तुमस्ते दोस्तों आज हम टिशू चैप्टर का सेग्मी क्योशन स्टार्ट करेंगे टिशू का फर्स्ट क्योशन हमाली पहली वीडियो में हमने कर लिया था और हमाथ में क्योशन है अब हम स्टार्ट करते हैं क्यों है वर्ट इस था यूटिलिटी ऑफ टीशू इन मल्टिसटल्र और गनिजम स्टेम में दो या दो से जादा और गनिजम होती हैं यहां पे multicellular और unicellular दो टाइप के organism होते हैं इसका अंसर है देर इस एक्लीन कर्ट डिविजन और लेबर इन multicellular organism different part of the body of a multicellular organism perform specific function for example brain control or all other part of body heart pumps blood to all part of body kidney remove waste material from body since organ collect information from external source of sensory precipitation etc all these function would never be possible without formation of tissue in multicellular organism multicellular organism like human being यह सब काम जैसे की brain control or all the other part of body जो हमारा दिमाग है उसे से हम सब कुछ कर सकते हैं अगर हमें हाथ लेना है तो हमारा कि रिमूफ करते हैं वेस्टेज मेटीरियल फ्रॉम बोडी हर चीज का अपना fff raises brain blood को Pump नहीं कर सकता blood brain जैसा नहीं हो सकता kidney ब्लड पसनहीं कर सकती हर चीज का अपना अपना ऐक function होते इसमें मतला है multicellular organism में अगर यह कुछ भी ना हो तो यह वह होई नहीं सकता लास्ट के फॉर्थ लाइन है और दीस फंक्शन वोड नेवर बी पोसिबल विदाउट फॉर्मेशन ऑफ टीशू के बीना यह कुछ भी नहीं हो सकता इन मलते साथ ओर्गनिसम क्योंकि टीशू ही ऐसे चीज है जिससे यह सब चलते हैं और टीशू का मतलब है दे टीशू विच मेड़ अप ओफ वन और सॉरी टू और मोर सेल्स आर ग्रूप ऑफ सेल्स आर टीशू थैंक यू मेरी वीडियो को देखने के लिए थैंक यू एंड जैह ही देख